मेरी तरफ से सभी को प्यार भरा नमस्कार। अच्छे व्यवहार का आर्थिक मूल्य भले ही न हो, लेकिन अच्छा व्यवहार करोड़ों दिलों को खरीदने की ताकत रखता है। इसलिए कभी किसी का दिल मत दुखाइए, सबसे प्यार से बात कीजिए। तो चलिए आज के टॉपिक पे बात कर लेते हैं। आज का टॉपिक क्या है, प्लांट को लेके है। और आज मैं लगा रही हूँ तुलसी के बहुत सारे पौधे। देखो गमलों में बहुत सारे ना छोटी छोटी न्यू प्योद निकल आई हैं। जो बड़े वाली तुलसी महारानी है ना, इनके बीज सब में झड़ गए थे, तो छोटे छोटे पौधे बन गए हैं। कई लोगों ने मुझसे डिमांड की है कि उन्हें तुलसी का पौधा चाहिए, तो मैं सोच रही हूँ कि ना सबके लिए मैं तैयार कर देती हूँ, क्योंकि अभी छोटे हैं तो अपनी जड़ इसमें छोटे छोटे गिलास लेके आई हूँ मैं, ये नीचे से जो चाय वाले गिलास होते हैं छोटे छोटे कागज़ वाले, तो इनमें मैं लगा के इनको रख दूँगी और एक दो दिन रखे रहेंगे तो थोड़ी जड़ सी पकड़ लेंगे और फिर मैं सबको दे दूँगी। सबको नवरात्रों से पहले ये चाहिए, तो इसलिए मैंने ये मैं तैयार कर रही हूँ। मैं ग्यारह पौधे लगभग लगाऊंगी इनमें, क्योंकि अभी थोड़े बड़े बड़े तो ग्यारह बारह ही हुए हैं और दो बहुत छोटे छोटे बहुत सारे जम रहे हैं। जैसे जैसे बढ़ते रहेंगे वैसे वैसे मैं इनको तैयार करके देती रहूँगी। तो इस तरह चार पत्तों के लगभग हो गए हैं अभी ये। तो ऐसे ही मैं सोच रही हूँ कि सबको मिल जाएंगे, क्योंकि सर्दियों में क्या होता है, तुलसी महारानी किसी किसी की रह पाती हैं, अन्यथा तो सूख ही जाती हैं लगभग। और अगर पत्ते तो लगभग झड़ ही जाते हैं, बहुतों की फूट जाती हैं दोबारा से और बहुतों की नहीं फूटती हैं। तो मैंने ये ग्यारह पौधे लगा के तैयार कर दिए हैं और इनमें बाकी मैं गुड़ाई कर, तो अभी नहीं करूँगी, क्योंकि इनमें बहुत छोटे छोटे से पौधे और भी हैं, तो वो जब बड़े हो जाएंगे उनको अलग रिपोर्ट करके उसके बाद इनकी गुड़ाई कर दूँगी। और ये मेरे बुगनबेलिया के पेड़ हैं, बड़े अच्छे फूल खिल रहे हैं इन पर। आपने देखा वीडियो के शुरू में वाइट कलर के, पिंक वाले थोड़े कम खिले हैं, लेकिन ये थी तो चार कलर की, फूल इन पर दो ही कलर के आए हैं। माली कई बार पता नहीं कैसे बता के दे जाते हैं पौधे। और देखो नीचे रोड पे जो गमले रखे हैं ना मेरे घर में, उनमें मैंने गेंदे के फूल डाल दिए थे, तो बहुत सारी प्योद तैयार हो गई है। तो मैं उनमें से प्योद निकाल रही हूँ, कुछ प्योद ऊपर लगाऊंगी ले जाके, क्योंकि जो सीजनेबल प्लांट थे वो ख़राब हो गए हैं। और ये बाहर का व्यू देख सकते हैं आप, अच्छे चल रहे हैं सारे पौधे। और ये मेरी मधुमालती जिसकी मैंने हार्ड प्रूनिंग की थी, तो अब देख लीजिए आप कितनी हरी भरी हो गई है, ऊपर तक बिल्कुल ग्रीनरी आ गई है इस पर, बहुत सुंदर सी हो गई है ये। और ऊपर फोटो में देख सकते हैं आप इसकी हार्ड प्रूनिंग भी मैंने बिल्कुल एक भी पत्ता नहीं छोड़ा था, इस पर सब कटिंग कर दिए थे और वापस से ही हरी हो गई है। तो चलिए ऊपर चलते हैं, आ जाइए। आज पायल ने संभाल रखा है कैमरा, उसने मेरे पे बड़ा रहम किया कि चलो आज मैं बना देती हूँ वीडियो, अन्यथा तो बिल्कुल नहीं करती है सपोर्ट, कहती है मेरे को काम है आप खुद कर लो। तो अभी मैं पहले सारा सामान यहाँ पे इकट्ठा कर लूँगी। ये प्योद ले आई हूँ और कुछ मैं hanging basket भी तैयार करूँगी अब। देखो ये फूल बेकार हो गए, सीजनेबल थे ये, तो ये तो मैंने निकाल दिए इसमें से। और ये मिट्टी जो इसमें थी फूलों में, ये अच्छी है मिट्टी भुरभुरी, लेकिन इसमें फिर भी मैं थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट मिला लूँगी और मिक्स कर लूँगी इसको। इसी से मैं सारी जो hanging basket होगी मेरी वो भी तैयार कर दूँगी। और hanging basket में भी मैंने एक एक होल कर लिया है और उसके ऊपर एक एक ईंट रख दी है छोटी सी। और अब ये जो मैंने मिक्स बनाया है इसी को इसमें फिल कर दूँगी। और इसमें मैंने एक तो पौधा लिया था, ये ये नाम तो मेरे को इसको अभी नहीं पता है इसका क्या नाम है, लेकिन ये सकुलेंट वैरायटी का ही है। इसकी पत्तियों में काफ़ी पानी होता है, तो एक परसेंट ऐसा है कि भाई आप पौधे में पानी भी नहीं लगा पाए हैं तो भी ये चलता रहता है, क्योंकि पत्तियों से पानी ले लेता है ये अपनी। इसकी पत्ती को अगर आप काट के देखें ना तो जेल जैसा निकलता है, पानी सा भरा रहता है इसकी पत्तियों में। तो ऐसे ही पौधे हैंगिंग में ज़्यादा चलते हैं जिनको पानी कम चाहिए, क्योंकि अगर आप पानी देना भूल भी जाते हैं तो चल जाए। और कुछ ये Mani plant मेरे यहाँ हो रही हैं, काफ़ी लंबी लंबी डंडियाँ, तो जैसे एक पत्ते के पीछे ये रूट निकल रही है आप देख सकते हैं, ऐसे ही ये यहाँ से अगर आप इसको cutting कर करके लगा दोगे तो हर पत्ते में से एक पौधा बन जाएगा। तो मैं ऐसे ही सारी डंडियों को कट कर करके एक एक पत्ते की cutting इसकी लगा दूंगी, क्योंकि मैंने पहले कई बार ऐसा किया है तो ये सक्सेस हो जाती है। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने ये दो बास्केट में बनाऊंगी, ये इस वाले गमले में हो रखी हैं, ये लंबी लंबी इसकी है, तो ये अच्छी नहीं लगती। तो मैं जो जिनके पीछे पत्तों के पीछे रूट आ रही है उसको तो बास्केट्स में लगा दूंगी और बाकी मैं फेंक दूंगी इसको कट करके, ताकि इसमें नई नीचे से अच्छे से ग्रोथ हो पाए। और अगर हम cutting नहीं करते ना तो ये ऐसे ही लंबी लंबी सी होकर फिर ना अच्छी नहीं लगती Mani plant. और अगर आप इसकी cutting करते रहते तो ये बहुत busi भरा हुआ हो जाता है, बहुत अच्छा सा। हम ये सोचते हैं नहीं काटते नहीं हैं, तो ना काटने के चक्कर में फिर ये पौधा बेकार हो जाता है। तो ये प्लांट बिल्कुल मेरा, आप देखो मैंने बिल्कुल खाली कर दिया, लेकिन मैं कुछ दिन आपके बाद इसको दिखाऊंगी कि ये कितना भर के आ जाएगा। और अभी अभी आप देख सकते हैं इन डंडियों में जितनी भी पत्तों के पीछे रूट आई हुई होगी उसे ही मैं लगाऊंगी, जिसके पीछे रूट नहीं है उसको नहीं लगाऊंगी। और ये 15 से 20 डेज में आपका एक बास्केट बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाएगी। देखो ये मैंने सारे काट के तैयार कर लिए और ऐसे हल्का सा गड्ढा करेंगे मट्टी में और इसके ऊपर मट्टी कर देंगे, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं दबाना आपको। ये हल्का सा देखो मैंने छोटी सी डंडी काटी है, अभी आप देख सकते हैं कैसे लगाना। देखो ये डंडी ली, ऐसे हल्का सा रूट है इसके पीछे और ऐसे मट्टी में इसको दबा दिया।
तो इससे आपकी ये बास्केट इतनी एकदम फुल फुल सी भर के आएगी, ऐसा लगेगा कि कितनी ज़्यादा Mani plant हो रही है इसमें। अगर हम इसमें एक ही पौधा लगा देंगे तो उससे ये फुलफिल नहीं होगी, तो फिर वो अच्छी नहीं लगती है। ऐसे एक ही, एक दो पत्ता दिखाई देता है तो वो सुंदर नहीं लगती। आप इस तरह लगाएं तो इसमें एक दो अगर फेल भी हो गया, लेकिन इसमें हम दस बारह लगाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। मैं हमेशा ही ऐसे करती हूँ और मेरी जितनी भी Mani plant है मैंने ऐसे ही लगा रखी है और बहुत सुंदर चल रही है। बहुत छोटे से गमले में भी एक बहुत सुंदर चल रही है, अभी आपने देखा होगा शुरू में। और जो इनके सिरे वाले थे वो तीन डंडियाँ थी तो उनके सिरे थे वो मैंने बीच में लगा दिए हैं, उनमें नीचे ही एक एक रूट थी बस, अभी क्योंकि नए हैं वो। और मैं जहाँ जहाँ जगह मिल रही है इसमें बिल्कुल अच्छे से इनको लगा दूँगी। और साथ के साथ इसमें आप पानी लगा दें ताकि ये अपना सूखने का मौका ना मिले इनको और ये जर्मिनेशन शुरू हो जाए इनका। आप देख सकते हैं ये मैंने इसमें पानी भर दिया है एक बार, थोड़ी देर बाद दोबारा भर दूंगी। अब मैं दूसरी बास्केट में भी लगा लूँगी और इससे मेरी दो बास्केट, इन डंडियों से दो बास्केट बिल्कुल अच्छे से भर गई। और जो ये बचा है इसमें भी मैं बाद में लगा दूंगी इनको लगाने के बाद। और ये मेरी hanging basket तैयार हो जाएंगी। और मार्च में आप मार्च में बिल्कुल ये cutting लगा सकते हैं, बहुत अच्छी हो जाएंगी। कुछ लोग फरवरी में भी लगा लेते हैं, फरवरी में भी अच्छा होता है, लेकिन ये ग्रोथ अच्छी मार्च में पकड़ती हैं क्योंकि अब ना सर्दी है बहुत ज़्यादा और ना गर्मी। बहुत गर्मी में अगर आप cutting लगाएंगे तो फिर चलेगी नहीं, यही बेस्ट सीज़न होता है cutting लगाने के लिए। तो इस वाले गमले में मैंने लगा दी है और ये जो मैं गेंदे की प्योद लेके आई हूँ तो इस टब में ही मैं लगा दूँगी। इस टब में भी मैंने नीचे होल कर रखे हैं, उनके ऊपर ईंट रख रखी है ताकि पानी ड्रेज ना हो। और ये छोटे-छोटे किनारे पर लगा दूंगी, बड़ा पौधा मैंने बीच में लगा दिया है इसमें। और ये नीचे गमले में काफ़ी दिन से हो रहे हैं, मतलब एक महीने की प्योद है लगभग, एक महीने में तैयार हो गई है। मैंने फूल डाल दिए थे तो जम गई थी। ये सारे पौधे लगाने के बाद मैं इसमें भी हल्का सा पानी लगा दूंगी। और अभी भी लगाए हैं ना तो थोड़े से गिर जाते हैं, नेक्स्ट डे तक उठ जाएंगे। ये मेरा एक क्रोटन का पौधा था। क्रोटन में कितनी भी बार लूँ, ये चौड़े पत्तों वाला ये सूख ही जाता है। ये पौधा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जो चौड़े पत्तों वाला क्रोटन होता है। तो ये मैं इसको खाली करके इसमें मैं ये एक लगा दूंगी पौधा। मेरे पास फूल का एक पौधा था, बिल्कुल सूख गया है, लेकिन इसको मैं, क्योंकि इन पौधों के साथ ही लगा हुआ था ये, अब मैं इसमें लगा के देखती हूँ इसको, क्योंकि इसमें फ्लावरिंग अभी होगी काफ़ी, एक दो महीना, तो मैं इसको लगा देती हूँ। ये गजेनिया का पौधा है, गजेनिया।
तो इसमें ये मैंने सारे पौधे लगा दिए हैं अपने, अभी ना मैं सेमी शेड में रख दूँगी, ना बहुत ज़्यादा धूप। cutting लगाने के बाद तो धूप मतलब बहुत ही हल्की, आधे घंटे एक घंटे की धूप आती हो वो बहुत होती है। और ये मैंने अपने चंपा के प्लांट की भी हार्ड प्रूनिंग करी थी पंद्रह दिन पहले। अब देख सकते हैं आप इसमें एक डंडी थी, अब मैंने काट दी तो चार निकलेंगी इसमें से, इसके चारों कोनों में से डंडियाँ निकल रही हैं, तो ये बिल्कुल busi सा प्लांट हो जाएगा। और जब हम cutting करते हैं दुख तो हमें होता है, लेकिन जब उसका रिजल्ट आता है ना तो वो बहुत अच्छा आता है निकल के, तो इसलिए पौधों की cutting करते रहना चाहिए। और जो चंपा की cutting हुई थी ना वो सब मैंने इसमें लगा दी हैं। अगर ये ग्रो हो जाएंगी तो अच्छी बात है, नए प्लांट बन जाएंगे, नहीं होएगी तब की तब देखेंगे। वैसे मैंने पहली बार ही लगाई है ये cutting, अगर सक्सेस हो गई है तो देखते हैं, अच्छी बात है, हो जाएगी तो। तो ये मैंने लगा के रख दिया इधर, बिल्कुल यहाँ पे धूप बहुत कम आती है तो इसलिए मैंने ये सेम है, और इसमें पानी की कमी मैं नहीं होने देती हूँ, डेली पानी देती हूँ। तो और ये लगाई थी मैंने स्पाइडर प्लांट की टोकरी में जो रखी हैं, इसको भी पंद्रह दिन हो गए लगे, ये भी चल गई हैं अच्छे से। तो अभी मैं hanging basket ही तैयार कर रही हूँ। और ये मैंने जो तुलसी के पौधे लगाए हैं वो हैं सारे। और ये मैंने लगाए थे अपराजिता के बीज। ये मेरे पास ना एक चौघड़िया रखा था जो दिवाली पे इस्तेमाल होता है, तो इसमें मट्टी भर के मैंने लगा दिया। ये खाली रखा था तो मैंने इसमें सीड डाल दिए। देखो दो तो जर्मिनेट हो गए हैं, देख सकते हैं हम, दो में प्लांट निकल आए हैं, दो में अभी नहीं निकले हैं। ये सूख रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी लगा दिया। तो मैं कोशिश करती हूँ अपनी छोटी से छोटी चीज़ का यूज करने का। देख सकते हैं Mani plant आप कितना busi हो रखा है, ऐसे ही cutting करते रहिए। और यहाँ भी मैंने अपराजिता के बीज लगाए थे, ये इसमें चार लगाए थे तो चारों जर्मिनेट हो गए हैं। इसमें भी लगाए थे, इस थैली में भी, ये भी जर्मिनेट हो गए हैं। एक इस थैली में लगाए थे, ये भी जर्मिनेट हो गए हैं। ये नेक्स्ट डे का वीडियो है, देख सकते हैं आप सारे पत्ते हेल्दी हैं, सब अच्छे से दिखाई दे रहे हैं कि भाई हेल्दी हैं, कोई भी ऐसा नहीं कि मुरझा गया है। गेंदे के पेड़ भी सब खड़े हो गए हैं और तुलसी के पत्ते भी देखो सब खड़े हो गए हैं, सब चल जाएंगे। जिसको चाहिएगा मैं अब एक गिलास उठा के दे दूंगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ।